जीत के बाद रविंदर जटेजा को गोद में उठा का रो पड़े धोनी जिसके साथ ही जो है कारोलो फैंस भी रोने लगे जीहां दोस्तों इंडियन प्रीमियाव लीग 2023 का रोमांच खत्म हो चुका है 29 माई को चेनई सुपर किंग्स और कुजरा टैटन्स के भीच टूनामेट का फाइनल मैच खेला गया बताते कि जिसमें MS धोनी की यलो आर्मी ने पांच बिकेट से जो है धमाकेदार जो है जीत दर्ज की इसी के साथ धाला की टीम में जो है पांच बी बार IPL की चेंपियन बनी वही अभियान जो है अपने नाम कर लेने के बाद पूरी टीम खुसी से जूमती नजर आई इसी बीच धोनी ने रमेंदर जडेजा को अपनी गोद में उठा कर जीत का जशन मनाया इस दोरन कप्तान जो है काफी इमोशनल दिखे और रोते हुए भी दिखाई दिये दरसल हुआ एक इचेंपर केंस को जीत के लिए दो गेंदो पर दस रन की दरकरार थी ऐसे में स्ट्राइक छोर पर मवजूदा रमेंदर जडेजा ने आखरी उबर की पांचवे गेंद पर छका और छटी गेंद पर चौका जड़ जो है मैच CSK की जोली में डाल दिया जिसके बाद MS धोनी ने जो है भाग कर मैदान पर आये और उन्होंने जड़ू को अपने गोद में उठा लिया इसके साथ ही हुआ रोने भी लगे तो फिला दोस्तो इस पूरे मामले पर आप लोगों की क्या राह है कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमीं जरूर बताए पर पर आप कर आप लोगे जरूर लोगे प्रहिवा हमीं यड़ू यड़ू प्रहा है झा जरूर बॉक्स भी बाद़ू चामों के लिए आप लोगे जरूर आपकी लागा